तो हे गाईज तो आज के सुडियो में हमारे पास है एक नहीं बल्कि दो-दो RC monster truck तो आज के सुडियो में हम एक RC choice की RC monster truck का unboxing नहीं करने वाले हैं इसका तो मैं already unboxing कर चुका हूं बट आज में इसका साथ मैं unboxing इसलिए कर रहा हूं आज के सुडियो में हम करेंगे इन दोनों RC monster truck का comparison और इनके बीज में कराएंगे racing और लाइस्ट में सो होगा होगा इनका time of war तो वीडियो बहुत ही मजदार होने वाल है अभी तक आपने चल्ट को subscribe नहीं कि दर प्लिस चल्ट को subscribe ज़रूर कर देना और बेल आइकन को भी बोल पर set कर देना because सब भी हमारे नई वीडियो के latest update आपको मिलते रहेंगे सब भी map load करूंगा So फटावर से इनकी कर लेते हैं unboxing and then हम बहुत साथ के इनका कर देना गाएंगे DAO 4 एंड बोस सारी racing और देना So वीडियो को लास तक ज़रू देना till then bye So सबसे पहले हम अपने roundy roady monster truck का unboxing कर लेते हैं So first of all इसे थोड़ा unbook कर लेते हैं फिर आमको दिखाते है क्या क्या है इसमें accesses मिलती है So सबसे पहले आप देख से हो यहां पे a USB cable मिलती है जिससे आप इस monster truck को charge पर सकती हो लुक देखी सकते हो इसका remote controller बहुत ही crazy looking में है और इसकी design बहुत ही खत्रना गए और इसमें anti-skid tats का use किया गया है So guys अभी कर लेते हैं हमारी old terrain vehicle जो की RC monster truck है जो की हमारा दूसरा monster truck है तो अब इसकी करते हैं हम unboxing और दिखाते हैं कि इसमें हमें क्या-क्या accessories वगेरा मिलती है तो सबसे पहले हमें मिलता है एक judish cell जो कि हमें additional मिलता है इसमें और हमें मिलती है एक monster truck और इसके साथ हमें मिलता है इसका remote controller 2.4 GHz का और हमें इसकी साथ मिलती है एक charging cable जो कि इसके साथ ही आती है और किसी से इसको charge नहीं कर सकते है और साथ में इसमें मिलते हैं कुछ suspensions वगेरा सो आप looking bigger end की देख सकते हो से दोक्डिन के ता सकते हैं ग söz आप झाल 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 झाल